कहानी की शुरुआत होती है ईयर 52 बीसी में, जहां हम देखते हैं जूलियस सीजर की थर्टीन्थ लीजन आर्मी गाउल रिबेलियंस के खिलाफ जंग लड़ रही होती है। बैटल बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। हम देखते हैं कि टाइटस पोलो नाम का एक रोमन सोल्जर जो नशे की हालत में बैटल कर रहा होता है, वो अपने सीनियर्स के ऑर्डर की अनदेखी करके फॉर्मेशन ब्रेक करके अकेले ही दुश्मनों के बीच में कूद पड़ता है। रोमन्स ये बैटल जीत जाते हैं, लेकिन सीनियर का ऑर्डर्स न मानने पर पोलो को कोड़े मारने की सज़ा मिलती है और उसे फिर जेल में डाल दिया जाता है। गाउल रिबेलियंस का लीडर सीजर के सामने सरेंडर कर देता है और आठ साल से चली आ रही ये जंग आखिरकार ख़त्म हो जाती है। अगले सीन में हम ये देखते हैं कि रोम से जूलियस सीजर के लिए एक लेटर आता है जो पॉम्पी ने भेजा होता है। पॉम्पी रोम पार्लियामेंट का हेड है और सीजर का बेस्ट फ्रेंड है। सीजर को यह पता चलता है कि उसकी बेटी बच्चे को जन्म देते वक्त मर गई। हमें स्टोरी में आगे ये पता चलता है कि सीजर ने अपनी बेटी की शादी पॉम्पी से ही कराई थी, लेकिन अब उसकी बेटी इस दुनिया में नहीं रही। फिर अगले सीन में हमें ये दिखता है कि जूलियस सीजर ने जंग में जितना भी सामान लूटा होता है वो सारा सामान वो रोम के आम सिटीजन में बांट देता है, जिससे सीजर की पॉपुलैरिटी बाकी पार्लियामेंट मिनिस्टर्स के मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। आगे हमें इंट्रोड्यूस कराई जाती है सीजर की भतीजी आतिया, जो एक बहुत ही कहें तो एम्बिशियस औरत है। वो अपने बेटे ऑक्टेवियन से कहती है कि तुम्हारे अंकल जूलियस सीजर ने गाउल रिबेलियंस को हरा दिया है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम उन्हें उनके कैंप में जाके एक वाइट कलर का हॉर्स गिफ्ट, क्योंकि तुम्हारे जो अंकल हैं जूलियस सीजर वो कहें तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर मिनिस्टर अब बन चुके हैं, इसलिए तुम्हें अब उनकी नज़रों में रहना है, इसलिए तुम ये हॉर्स ले जाके वाइट कलर का उन्हें गिफ्ट कर देना। जैसा कि मैंने बताया कि जूलियस सीजर की पॉपुलैरिटी बाकी मिनिस्टर्स या कहें तो बाकी सेनेटर्स के मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो रोम के पार्लियामेंट में इसी बात पे बहस हो रही है। कुछ लोग जूलियस सीजर के फेवर में हैं, कुछ लोग जूलियस सीजर के अगेंस्ट में हैं। जो लोग जूलियस सीजर के अगेंस्ट में हैं, जैसे एक सीनेटर जिसका नाम कैटो है, एक सीनेटर जिसका नाम सिजेरो है, ये लोग पार्लियामेंट से ये गुजारिश करते हैं कि जूलियस सीजर को जो थर्टीन्थ लीजन की कमांड दी गई है वो उससे छीन ली जाए और जो अननेसेसरी बैटल जूलियस सीजर कर रहा है उसके लिए जूलियस सीजर को सज़ा दी जाए। पॉम्पी जो रोमन पार्लियामेंट का हेड है यानी कि कौंसुल है, वो ये कहता है कि जब तक कोई पुख्ता सबूत नहीं मिलेगा कि सीजर ने अपने फ़ायदे के लिए जंग की, रोम के लिए नहीं की, तब तक मैं अपने फ्रेंड को भी धोखा नहीं दे सकता और ना रोम का पार्लियामेंट इस बात की इजाज़त देता है।
लेकिन पॉम्पी बाहर से कुछ भी बोले, लेकिन हम ये देखते हैं कि अंदर उसके मन में भी थोड़ा बहुत कहें तो मायूसी है कि उसकी पॉपुलैरिटी कम हो रही है और जूलियस सीजर की पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है। यहाँ हम ये देखते हैं कैटो, वही सीनेटर जो पार्लियामेंट में जूलियस सीजर के अगेंस्ट बोल रहा होता है, वो पॉम्पी के पास आता है और कहता है कि तुम भले ही जूलियस सीजर के फ्रेंड हो, लेकिन ज़रा एक बात सोचो, अगर जूलियस सीजर की पॉपुलैरिटी ऐसे ही बढ़ती रही बढ़ती रही तो एक दिन तुमको कौंसुल की पोस्ट से हटना पड़ जाएगा और जूलियस सीजर कौंसुल की पोस्ट पे काबिज हो जाएगा। तो हम ये देखते हैं कि पॉम्पी बाहर से भले ये कहे कि जूलियस सीजर मेरा बेस्ट फ्रेंड है, मैं उसे धोखा नहीं दे सकता, लेकिन अंदर अंदर उसके दिल में भी कहें तो थोड़ी सी कहें तो जलन है जूलियस सीजर को लेके। स्टोरी आगे बढ़ती है और हम ये देखते हैं कि आर्टिया ने एक वाइट हॉर्स खरीद लिया है और वो ऑक्टेवियन को वाइट हॉर्स देती है और कहती है कि ये वाइट हॉर्स तुम लेके जाओ और जूलियस सीजर के कैंप में जाके उनसे मुलाकात करो और उन्हें ये घोड़ा गिफ्ट कर दो ताकि तुम्हारी और मेरी, हम दोनों की रेपुटेशन उनकी नज़रों में बढ़ जाए। तो ऑक्टेवियन उस घोड़े को और गुलामों को लेके कहें तो इस सफ़र पे चल देगा। जर्नी के दौरान वो एक जंगल से गुजरेंगे जहाँ पे हम ये देखेंगे कि कुछ गुंडे, कुछ लुटेरे उस पर हमला कर देंगे और ऑक्टेवियन के सारे गुलामों को मार गिराएंगे और ऑक्टेवियन को कैदी बना के और उसका घोड़ा लेके वहाँ से चले जाएंगे। स्टोरी बढ़ती है जूलियस सीजर के कैंप की तरफ। रात का वक्त है। हम ये देखते हैं कि कुछ नकाबपोश लोग जूलियस सीजर के कैंप पे हमला करते हैं। उस कैंप में जूलियस सीजर का गोल्डन ईगल रखा होता है। ये जो गोल्डन ईगल होता है ये सोने की एक मूर्ति होती है जो जूलियस सीजर की थर्टीन्थ लीजियन जो आर्मी होती है उसका सिंबल होती है और बैटल के दौरान इसी ईगल को लेके जाया जाता है एज अ सिंबल के तौर पे। तो नकाबपोश वहाँ के गार्ड्स को मारेंगे और वो गोल्डन ईगल चुरा के लेके चले जाएंगे। अगली सुबह हम ये देखेंगे कि जूलियस सीजर से मिलने आएगा ब्रूटस। ब्रूटस जो उसके बचपन का दोस्त है। छः साल बाद ये फ्रेंड्स मिल रहे हैं। इनकी बातों के दौरान हमें यह भी पता चलता है कि जो जूलियस सीजर है वो दरअसल ब्रूटस की माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करता होता है और ब्रूटस ये कहता है कि अब तो जंग खत्म भी हो गई है और जूलियस सीजर से कहेगा कि अब तुम रोम आ जाओ, अब और ज़्यादा जंग करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मैंने बताया कि जूलियस सीजर का जो गोल्डन ईगल है वो चोरी हो चुका है, इसलिए जूलियस सीजर ने अपने खास आदमी मार्क एंटोनी को ये ज़िम्मा दिया है कि किसी तरीके से भी मेरा गोल्डन ईगल जो है वो रिट्रीव करके दिखाओ। अब मार्क एंटोनी यहाँ पे बुलाएगा अपने बहुत ही ट्रेंड कमांडर लूशियस को और उससे कहेगा कि तुम्हें जिम्मेदारी दी जाती है कि तुम थर्टीन्थ लीजन का जो गोल्डन ईगल है उसको रिट्रीव करो। अब लूशियस जो है वो ये जानता होता है कि टाइटस पोलो, वही आदमी जो शराबी था रोमन सोल्जर और जिसने फॉर्मेशन तोड़ के सीनियर्स का ऑर्डर नहीं माना था, वो ये जानता होता है कि पोलो जो है वो इन तरीके के सुसाइड मिशंस के लिए बहुत अच्छा आदमी है, इसलिए पोलो को कहें तो जेल से छुड़ाएगा और कहेगा तुम्हें और मुझे ये जिम्मेदारी दी गई है कि हम लोग चुपके से जाके इस गोल्डन ईगल का पता लगाएं और इसको रिट्रीव करें ताकि जूलियस सीजर खुश हो जाएं। तो टाइटस पोलो और लूशियस वो कहें तो इस गोल्डन ईगल को रिट्रीव करने के लिए चल दिए हैं।
अब हम ये देखते हैं कि वो जो गुंडे होते हैं जो ऑक्टेवियन को उठा के लेके गए होते हैं, वो कहें तो ऑक्टेवियन को एक गाड़ी पे बांध के एज अ गुलाम बांध के उसे गाड़ी खिंचवा रहे होते हैं और पीछे से उसको चाबुक मार के उसको ले जा रहे होते हैं। अब यहीं पे हम देखते हैं कि टाइटस पोलो और लूशियस भी मौजूद होते हैं। वो उनको देख के समझ जाएंगे कि ये लुटेरे हैं, तो वो दोनों अकेले ही कहें तो इन लुटेरों के सामने टूट पड़ेंगे और क्योंकि ये लोग ट्रेंड सोल्जर्स होते हैं इसलिए वो उन सारे लुटेरों को मार गिराएंगे और ऑक्टेवियन को आज़ाद कर देंगे। ऑक्टेवियन उनसे कहेगा कि मेरी रस्सियाँ काटो, यानी मुझे आज़ाद करो, क्योंकि मैं जो हूँ मैं जूलियस सीजर का रिलेटिव हूँ, वो मेरे ग्रेट अंकल हैं, तुम मुझे उनके पास ले चलो ताकि मैं तुम्हें प्रूव कर सकूँ कि मैं उनका कहें तो भतीजा हूँ। अब इन सारे लुटेरों की कहें तो जब वो छानबीन कर रहे होते हैं तो उसी दौरान इन्हीं सामान में उन्हें गोल्डन ईगल भी मिलेगा और जिस शख्स के पास ये गोल्डन ईगल होता है वो लोग उसका सिर काट के जूलियस सीजर के पास लेके जाएंगे और जूलियस सीजर को गोल्डन ईगल दे देंगे और उस आदमी का सर भी देंगे कि ये आदमी था, इसके पास हमको गोल्डन ईगल मिला था और ये उन लुटेरों के साथ था। जूलियस सीजर जब उस आदमी का फेस देखेगा तो उसको पहचान जाएगा, कहेगा ये जो आदमी है ये तो कहें तो राइट हैंड है पॉम्पी का, तो क्या इसका ये मतलब है कि पॉम्पी मेरे खिलाफ साजिश कर रहा है? तो हम ये देखते हैं कि ये गोल्डन ईगल चुराने की जो साजिश होती है दरअसल पॉम्पी ने ही की होती है, क्योंकि पॉम्पी ये सोचता है कि अगर वो गोल्डन ईगल को चुरा लेगा और जूलियस सीजर अपना गोल्डन ईगल अगर नहीं ढूंढ पाएगा तो रोम में उसकी ये बदनामी हो जाएगी कि ऐसा आदमी जो अपने गोल्डन ईगल को नहीं बचा पाया वो रोम की पार्लियामेंट का कंसुल क्या बनेगा। तो जूलियस सीजर समझ जाएगा कि पॉम्पी अब उसका दोस्त नहीं रहा, यानी कि वो उसकी पीठ पे छुरा भोंक सकता था कभी भी। तो इसलिए जूलियस सीजर अपने फौजियों से कहेगा कि तैयार हो जाओ, हम रोम जा रहे हैं और जो मेरा हक है यानी कौंसिल की जो पोस्ट है वो हम फोर्सफुली हासिल करेंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जूलियस सीजर की जो आर्मी होती है अपना टेम्परेरी कैंप जला देती है और अपनी पूरी सेना लेके वो चल पड़ता है रोम की तरफ और यहीं पे ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो गाइज अगर आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ ये बताइए कि मैं अगले एपिसोड का एक्सप्लेनेशन करूँ या ना करूँ, और प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई.